ओम शांति। ये प्यारे बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए महावाक्यों का रिवाइज्ड कोर्स है। ओरिजिनल डेट है वाणी की 17 नवंबर 1994। आज के बाबा की मुरली का सार है, हर गुण व शक्ति के अनुभवों में खो जाना अर्थात खुशनसीब बनना। बाबा ने हमें सबसे बड़ा खजाना दिया है, गुण और शक्तियों का खजाना। लेकिन बाबा कहते इतना खजाना मिलते भी खुश नसीब कौन कहलाएंगे? जो इन गुणों और शक्तियों के अनुभवों में खो जाए। खजाना मिला लेकिन अगर उसका अनुभव नहीं किया, स्वरूप में नहीं लाया, तो फिर भाग्य मिलते भी खुशनसीब नहीं कहला सकते। बाबा कहते आज प्यार के सागर बाप दादा अपने प्यार स्वरूप बच्चों से मिलन मना रहे हैं। इतना प्यार मिला है तो प्यारे बन गए, प्यार स्वरूप बन गए। बाबा कहते प्यार का सागर बाबा प्यार स्वरूप बच्चों से मिलन मना रहे हैं। बाप का भी प्यार बच्चों से अति है और बच्चों का भी प्यार बाप से अति है, है ना। बाबा ने एक सब्जेक्ट में तो हर बच्चे को कहा है कि पास है, वो है प्यार के सब्जेक्ट। ये प्यार की डोर बच्चों को भी खींच कर लाती है और बाप को भी खींच कर लाती है। ये प्यार की डोर बच्चे भी मधुबन तक पहुंचते हैं और बाबा भी परमधाम से मिलन मनाने पहुंचते हैं। मीटिंग पॉइंट है ना मधुबन, तो कैसे पहुंचते हैं? प्यार की डोर से खींचकर। बच्चे जानते हैं कि ये परमात्म प्यार कितना सुखदाई है, है ना। परमात्म प्यार की विशेषता है, परमात्म प्यार बहुत सुखदाई है। अगर एक सेकंड भी प्यार में खो जाते हो तो अनेक दुख भूल जाते हो। इसलिए आज बाबा गुणों में, शक्तियों में, के अनुभवों में खो जाने की बात कर रहे हैं। तो बाबा का प्यार इतना सुखदाई है कि एक सेकंड भी इस प्यार में खो जाए तो फिर बाबा कहते सारे दुख भूल जाते हैं। सब अनुभवी है ना कि सिर्फ सुना है ऐसा होता है। जो जो अनुभवी है हाथ उठाओ, है ना। बाबा कहते सुख के झूलने में झूलने लगते हो। प्यार जो है वो सुख का अनुभव कराता है।
ऐसा अनुभव है ना, बाबा पूछते हैं। बाप दादा देख रहे हैं कि दुनिया के हिसाब से आत्माएं कितनी साधारण हैं, है ना। दुनिया के हिसाब से बाबा के बच्चे कोई बड़े पद, ऊंचे, नामी ग्रामी नहीं है, साधारण है, जिनका कोई ऐसा है ना नाम नहीं है, कोई नामी ग्रामी नहीं है, साधारण है। लेकिन भाग्य कितना श्रेष्ठ है, जो सारे कल्प में चाहे कोई धर्मात्मा हो, चाहे महान आत्मा हो, लेकिन ऐसा श्रेष्ठ भाग्य ना तो किसी को प्राप्त है ना हो सकता है। धर्मात्माएं भी आए लेकिन उनको भी परमात्म प्यार का अनुभव नहीं हुआ। महान आत्माएं भी हैं, चाहे कोई राजा रानी भी रहे, लेकिन उनको ऐसा भाग्य प्राप्त नहीं हुआ। और हमें देखो, दुनिया कहते हैं हम साधारण थे, साधारण हैं, है ना। वैसे भी पूछ रहे थे आप हैं कौन, है ना। लेकिन ऐसे कोई ऊंचा परिचय नहीं है दुनिया में, लेकिन भाग्य के मैटर में हम सबसे ऊंचे हैं। तो अति साधारण और अति श्रेष्ठ भाग्यवान संगम है ना, तो दोनों एक्सट्रीम का संगम है, अति साधारण भी और अति श्रेष्ठ भाग्यवान भी। बाप दादा को साधारण आत्माएं ही पसंद है। क्यों? बाप स्वयं भी साधारण तन में आते हैं, है ना। ब्रह्मा बाबा भी कोई धर्मात्मा या महात्मा या कोई राजा रानी तो नहीं थे, साधारण ही थे दुनिया के हिसाब से। कोई राजा के तन में या रानी के तन में भगवान नहीं आते, कोई धर्मात्मा महात्मा के तन में नहीं आते, साधारण तन में स्वयं भी आते हैं और बच्चे भी साधारण ही आते हैं। आज का करोड़पति भी साधारण है, चाहे धन है लेकिन है कौन, साधारण ही है। साधारण बच्चों में भावना है, क्योंकि उनको कोई पद का या वैसे नशा नहीं है, है ना, साधारण है। उनको मालूम है कि हम छोटे ही हैं, उनमें भावना है। और बाप को भावना चाहिए, देह भान वाले नहीं चाहिए। कोई बहुत ऊंचे लंबे पद वाला होता है ना, तो देह भान बहुत होता है। बाबा को कौन चाहिए? साधारण चाहिए, भावना वाले चाहिए। जितना बड़ा होगा उतना भावना नहीं होगी, लेकिन भान होगा, समझा? जितना भान होता है उतनी भावना छोटी हो जाती है।
तो बाप को भावना का फल देना है और भावना साधारण आत्माओं में ही होती है। तो सबसे श्रेष्ठ भाग्यवान कौन बनते हैं? हम साधारण बच्चे। क्यों? क्योंकि हमें बाबा आकर प्यार की वो बूंद देते हैं, है ना? ज्ञान सागर की, प्यार के सागर की वो बूंद हमें मिलती है, जिसके एक बूंद से भी हमें जैसे सुख के झूलों में झूलने का अनुभव होता है। और बाबा कहते चाहे एक सेकंड अनुभवी बनो, चाहे चाहो तो सागर में ही डुबकी लगाओ, चाहे बूंद लो चाहे सागर लो, सागर तो तुम्हारा हो गया, बाकी तुम्हारी मर्जी, जितना डुबकी लगाएंगे, जितना अनुभव करेंगे, उतना सुख के झूले में झूलेंगे। तो बाबा कहते कि नामी ग्रामी आत्माओं के पास न भावना है न समय है। तो बाप देख रहे हैं कि कितने साधारण और कितने श्रेष्ठ भावना का फल प्राप्त कर रहे हैं। इसलिए ड्रामा अनुसार संगम युग में साधारण बनना ये भी भाग्य की निशानी है, क्योंकि अगर बहुत बड़ा पद होता तो फिर शायद भान इतना होता कि भावना इमर्ज ही नहीं होती। तो साधारण बनना भी संगम युग में भाग्य की निशानी है, क्योंकि संगम पर ही भाग्य विधेयता भाग्य की श्रेष्ठ लकीर खींच रहे हैं और साथ-साथ भाग्य की लकीर खींचने का कलम भी बच्चों को दे दिया है, है ना। तो एक तो संगम युग में समय और भाग्य विधाता दोनों भाग्य बनाने के लिए आते हैं, और दूसरा बच्चों को भी भाग्य की रेखा खींचने की कलम दे देते हैं। क्या है भाग्य को की रेखा खींचने की कलम? श्रेष्ठ कर्म। एक संगम युग ही है जिसमें बच्चों को श्रेष्ठ कर्मों का ज्ञान और शक्ति मिलती है। कलम मिली है ना, सबको मिली है। भाग्य की लकीर खींचना आता है? कितनी लंबी लकीर खींची है? अब बाबा कहते खींचना आता है, ये तो प्रारब्ध है, लेकिन फिर कितनी ल-, लंबी लकीर खींची है, ये पुरुषार्थ कितना किया है बताओ। देखो सबको भाग्य की लकीर खींचने की कलम मिल गई, लेकिन उस कलम को यूज़ कितना किया है वो बाबा पूछ रहे हैं। छोटी मोटी तो नहीं खींच ली, हाँ कलम मिली और छोटी मोटी लकीर खींच ले, ऐसा हो सकता है? जितना चाहे उतना भाग्य बना सकते हो। खुली छुट्टी है और सभी को छुट्टी है। कोई ऐसा ना समझे, बाद में आने वाला ऐसा ना समझे कि मुझे इतनी खुली छुट्टी नहीं है कि जितना भाग्य बनाना चाहे बना ले।
चाहे नए हो चाहे पुराने हो, सप्ताह कोर्स किया, बाप को पहचाना और बाप भाग्य का कलम दे देता है। बाप को पहचाना तो बाबा तो रोज श्रीमत देते हैं और श्रीमत ही है श्रेष्ठ बनने की कलम। तो जैसे श्रीमत मिली तो इसका मतलब जितना चाहे लकीर खींच सकते हो। चाहे सप्ताह कोर्स किया है, जो करेगा सो पाएगा, ज़रूरी नहीं पुराना है तो ही पाएगा। सप्ताह कोर्स किया है, नया है, लेकिन अगर पाना चाहे तो पा सकता है। यही परमात्मा प्यार है। प्यार की निशानी क्या होती है? जो जीवन में चाहिए वो अगर कोई किसको देता है तो वही प्यार की निशानी है। सदा बाबा कहते हैं ना, प्यार की निशानी होती है प्यार करने वाला स्नेही की कमी नहीं देख सकता, कमज़ोरी नहीं देख सकता। तो फिर प्यार की निशानी क्या होती है? किसी में जो कमज़ोरी है, जो उसको चाहिए, वो भरने की चेष्टा होती है। तो बाबा भी आकर हम बच्चे जिन्होंने भाग्य गवा दिया ना, उनको भाग्य बनाने की कलम देते हैं। यही बाबा के प्यार की निशानी है। तो बाप के प्यार की निशानी है, जो जीवन में चाहिए वो सर्व कामनाएं पूर्ण कर देते हैं। सुख शांति तो चाहिए ना, और सुख शांति की जननी है पवित्रता। तो पतित पावन बाप आकर पावन बनाकर सुख शांति का अधिकारी बना देते हैं। बाबा तो हर गुण हर शक्ति का भंडार है, सागर है, देते चले जाते हैं। बस कहते हैं तुम अनुभवी बनो इन गुणों शक्तियों के। अगर कोई वस्तु एक दो को देते हैं तो उससे सुख मिलता है ना, तो बाप सुख क्या देता, लेकिन सुख का भंडार आप सबको बना देते हैं। बाबा कहते चलो अल्पकाल का सुख तो किसी चीज़ से भी मिल जाता है, लेकिन बाबा वो सुख नहीं देते। बाबा तो एक तो हमें सदाकाल का सुख देते, अतीन्द्रिय सुख देते, और दूसरा हम, हम बच्चों को ही बाबा तो मास्टर सुख का सागर बना देते। तो बाबा कहते तुम्हें भी सुख का भंडार बना देता हूँ। सुख का भंडार है ना, पूरा स्टॉक है या एक कमरा दो कमरा है, भंडार है। बाबा कहते तुम बच्चे के पास कितना सुख है, एक कमरे दो कमरे जितना या पूरा भंडार है। जैसे बाप सुख का सागर है, नदी और तालाब नहीं है, सागर है, तो बच्चों को भी सुख के भंडार का मालिक बना देता है।
कोई सुख की कमी है क्या? कोई अप्राप्ति है? बाबा कहते सुख की अनुभूति कब नहीं होती? जब अप्राप्ति की भावना होती। बाबा कहते तुम्हें कोई कमी है, कोई अप्राप्ति है, ऐसा कुछ है जो बाबा ने नहीं दिया और जो अभी मिलना बाकी है? हाँ, बाबा कहते कोई अप्राप्ति है आत्मा को अभी। फिर ये नहीं कहना कि थोड़ी सी शक्ति दे दो, बाबा कहते दे दिया। <laughs> बाबा कहते मैं कोई मांगने से नहीं देता, मैं तो सागर हूँ, तुम मेरे बच्चे हो, मैं तो आते ही सब कुछ तुम्हें दे देता हूँ। कोई गुण नहीं, कोई शक्ति नहीं, न सुख न प्यार, ऐसा कुछ भी नहीं जो तुम्हें कहना पड़े कि दे दो। बाबा कहते दे दो कहने की आवश्यकता ही नहीं है, दे दिया, बाप ने दे दिया है, सिर्फ उसको कार्य में लगाने की विधि चाहिए, है ना। बाबा कहते तुम्हें दे दिया, लेकिन वो तुम्हें, वो तुम्हारे यूज़ में कैसे आए उसके लिए विधि चाहिए। और विधि भी बाप द्वारा अनेक प्रकार की मिलती है, है ना। बाबा हमें रोज़ कितनी विधि सिखाते हैं, याद की विधि। कल भी बाबा ने अमृत वेले पर अटेंशन खिंचवाया। तो बाबा कहते बाप से प्राप्त खजानों का स्वरूप कैसे बने, उनको कार्य में कैसे लगाएं, सिद्धि कैसे उनसे मिले, उसके लिए विधि चाहिए। तो बाबा कितनी सारी विधियां बताते हैं, अमृत वेले का योग, विचार सागर मंथन, है ना, सेवा की विधि। लेकिन बाबा कहते हैं वो सारी विधि कार्य में लगानी पड़ेगी। सिर्फ उसको समय प्रति समय कार्य में लगाते नहीं हो, इसलिए होते हुए भी उसका लाभ नहीं ले सकते। है गुण भी बाबा ने दिए हैं, शक्तियाँ भी दी हैं, लेकिन शक्ति का स्वरूप नहीं बनते, क्योंकि शक्ति स्वरूप बनने के लिए जो विचार सागर मंथन चाहिए, जो बाबा की याद चाहिए, जो धारणा चाहिए, जो सेवा की विधि चाहिए, उसको यूज़ नहीं करते। कितना बड़ा भाग्य है और कितना सहज मिला है। कोई मेहनत की है क्या? कोई मेहनत की है या बाबा ने आपे ही आके दे दिया? दुनिया में तो इतनी मेहनत करते हैं, सन्यासी घर बार छोड़कर टांग पे टांग चढ़ा के बैठते हैं, है ना, कि हमें परमात्मा से योग लगे। और यहाँ बाबा तो सब कुछ जैसे भंडारा खोल के दे रहे हैं, बस कहते हैं तुम इसको कार्य में तो लगाओ।
हर चीज़ की समझ, हर चीज़ की शक्ति दे रहे हैं। बाबा कहते उठ के बैठोगे तो शक्ति भरूंगा ना, है ना? या बुद्धि को पुरानी दुनिया से निकालोगे, विचार सागर मंथन में लगाओगे तो तो उस बुद्धि को भरूंगा। लेकिन बच्चे करेंगे तो पाएंगे। फिर बाबा कहते कोई मेहनत है क्या? तुम्हें तो सब कुछ फ्री में दिया है। एक टांग पर खड़ा तो नहीं होना पड़ा ना? दुनिया वालों की तरह एक टांग पर खड़ा होके पाया है क्या तुमने? या सेकंड के दर्शन के लिए क्यों में खड़े हो? ऐसे तो नहीं है ना दुनिया में तो, है ना, तो एक जड़ मूर्ति के दर्शन के लिए भी क्यों में कितने घंटों घंटों खड़े रहते हैं। यहाँ तो बाबा से मिलने जाते हैं तो भी आराम से बैठते हैं, कोई क्यों में खड़े होके नहीं मिलते, मिलन बनाते हैं। बाबा पूरी मुरली सुनाते हैं। बाबा कहते आराम से बैठे हो ना, नीचे भी फोम पर बैठे हो। मधुबन में तो नीचे भी बैठा बाबा मिलन में तो फोम पर बैठे हो, कोई ज़मीन पर भी नहीं बैठे हो। आराम से ही सहज श्रेष्ठ भाग्य बना रहे हो। ये नशा है ना कि इतने आराम से बाबा हमें भाग्य बनवा रहे हैं। सभी नशे से कहेंगे कि भाग्य विधाता हमारा है। जब भाग्य विधाता आपका हो गया तो फिर भाग्य किसको देगा? हाँ, बाबा कहते भाग्य विधाता आकर भाग्य दे रहे हैं, विधि सिखा रहे हैं, खजाना लुटा रहे हैं, सिर्फ उसको कार्य में लगाएं तो बन जाए। भाग्य विधाता को अपना बनाया अर्थात भाग्य के अधिकार को प्राप्त कर लिया। बस बाबा के बन गए तो भाग्य मेरा है। बाबा को अपना कैसे बनाते हैं? हाँ, बाबा पर बलिहार जाके एक बार कहा बाबा मैं आपका, तो बाबा 21 जन्म बलिहार जाते हैं। तो बस मेरे को तेरा करना होता है, बाबा मैं तेरा। जब मैं तेरा किया तो बाबा हमारा बन जाता। और बाबा कहते हैं सौदा किया तो भाग्य का अधिकार प्राप्त कर लिया। जिसको नशा है वो सदा यही अनुभव करते हैं कि भाग्य मेरा नहीं होगा तो किसका होगा, क्योंकि भाग्य विधाता ही मेरा है। इतना नशा है या कभी-कभी चढ़ता है कभी उतरता है, इतना नशा स्थायी रहता है कि हम भाग्य विधाता की डायरेक्ट पालना में पलने वाले श्रेष्ठ भाग्यवान बच्चे हैं। संगम का समय ही कितना छोटा सा है और आप मेजॉरिटी तो सब नए हो, है ना, आए भी अभी भी हो, तो मेजॉरिटी भाई बहन कैसे छोटे ही हैं, नए आए हैं। तो जो नए बच्चे हैं बाबा के, उनको तो जैसे बहुत कम समय में जैसे बाबा का सारा खजाना मिल रहा है, बस करना है, भाग्य बनाना है।
कितना थोड़ा समय मिला है, लेकिन ड्रामा में विशेष, इस संगम युग की विशेषता है कि कोई भी नया हो या पुराना हो, नए को भी गोल्डन चांस है नंबर आगे लेने का, है ना। ऐसा नहीं कोई नया है तो उसको चांस नहीं है, आगे नंबर लेने का भी उसको चांस है। ये संगम युग की विशेषता है। दुनिया में कहते हैं ना, भगवान भेदभाव नहीं करता। सचमुच बाबा कहते हैं मैं इक्वल अपॉर्चुनिटी देता हूँ, कोई कभी भी आए, आज भी आए, उसको नंबर आगे लेने का चांस है। तो नयों में उमंग है या समझते हो हमारे से आगे तो बहुत है, हम तो आए ही अभी हैं। बाबा कहते मैंने तो सबको चांस दे दिया, अब तुम अपने संकल्पों को चेक करो, कहीं ऐसे कमज़ोर संकल्प तो नहीं कि हम तो अभी आए हैं, बाकी तो सब पुराने हैं, है ना। कमज़ोर संकल्प माया का द्वार होते हैं। नहीं, ये खुली छुट्टी है कि जितना आगे बढ़ना चाहें उतना बढ़ सकते हैं। खाली एक ही लिमिटेशन है, चाहने की, है ना। जितना चाहें उतना बढ़ सकते हैं। सिर्फ अभ्यास पर अटेंशन हो, और चाहना का प्रैक्टिकल स्वरूप क्या है? अभ्यास। अभ्यास एप्लीकेशन, है ना। बाबा हमें जितनी भी विधि सिखा रहे हैं उसको हमें अब अप्लाई करना है। कोई कोई पुराने अलबेले हो जाते हैं और आप नए अलबेले नहीं होना तो आगे बढ़ जाएंगे, है ना। पुराना अलबेला हो जाए तो आप आगे नंबर ले लेना। हाँ, बाबा कहते हैं लेकिन आपको निरंतर, जैसे है ना, निरंतर तेज़ी में चलना पड़ेगा। नंबर ले लेंगे, नंबर लेना है ना, फर्स्ट नंबर नहीं, first division. First number fix है ब्रह्मा बाबा का, फर्स्ट डिवीजन में आना है। फर्स्ट नंबर तो ब्रह्मा बाप निश्चित हो गया ना, लेकिन फर्स्ट डिवीजन में जितने चाहे उतने आ सकते हैं। तो सभी किस डिवीजन में आएंगे? सभी फर्स्ट में आएंगे तो सेकंड में कौन आएगा? बाबा देखो कैसे हंसी की बातें करते हैं। सारे बच्चों ने हाथ उठा दिया ना कि फर्स्ट डिवीजन में आएंगे, तो बाबा कहते सब फर्स्ट में आएंगे, सेकंड में कौन आएगा? माताएं किस में आएंगी? फर्स्ट में आएंगी। हाँ बहुत अच्छा, बाबा कहते बहुत अच्छा, आना ही है। ये दृढ़ निश्चय भाग्य को निश्चित कर देता है। भाग्य को निश्चित करना है तो दृढ़ निश्चय, मुझे फर्स्ट डिवीजन में आना ही है, मैं नहीं आऊँगा तो कौन आएगा।
पता नहीं आएंगे नहीं आएंगे, पता नहीं आगे चलकर कोई माया आ जाए। हाँ देखो बच्चे ऐसे ऐसे संकल्प भी करते हैं, बाबा को पहुंचते हैं। माया बड़ी चतुर है, हाँ माया चतुर है और तुम माया को बल भर रहे हो। ऐसे व्यर्थ संकल्प कभी भी नहीं करना, है ना। संकल्प से सिद्धि है। अगर सिद्धि चाहिए तो संकल्पों की क्वालिटी को बहुत समर्थ बनाना है। कोई व्यर्थ संकल्प, कमज़ोर संकल्प, है ना, माया को बल भरने वाले संकल्प तो बिल्कुल नहीं। जब सर्वशक्तिवान साथ है तो माया तो उसके आगे पेपर टाइगर है, इसलिए घबराना नहीं, है ना। अगर डर गया सो मर गया, है ना, घबराना नहीं। बाबा कहते माया है पेपर टाइगर, लेकिन अगर सर्वशक्तिवान के साथ से परखा नहीं और घबरा गए तो फिर माया पछाड़ देती है। पता नहीं का संकल्प कभी नहीं करना। पता नहीं, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं माया ना आ जाए, पता नहीं आगे क्या होगा। बाबा कहते ये संकल्प कभी नहीं करना। मास्टर नॉलेजफुल बन हर कर्म करते चलो। संकल्प भी मास्टर नॉलेजफुल, बोल भी, कर्म भी, हर कर्म में अटेंशन देना है। मेरा कर्म ज्ञान सम्मत है, ज्ञान स्वरूप है। मेरा हर संकल्प भी ज्ञान स्वरूप है। साथ का अनुभव सदा ही सहज और सेफ रखता है। साथ भूल जाते हैं तो मुश्किल हो जाता है, है ना। बाबा कहते देखो वैसे तो आत्मा के अंदर दोनों प्रकार के संस्कार हैं, कमज़ोर भी शक्तिशाली भी, लेकिन जब सर्वशक्तिवान बाप की स्मृति में रहेंगे तो शक्तिशाली रहेंगे, और जैसे ही बाबा का साथ भूल जाते हैं तो फिर देहभान आया तो कमज़ोर संस्कार आ जाते हैं। तो बाबा कहते साथ का अनुभव सदा ही सहज और सेफ रखता है। साथ भूल जाते हैं तो मुश्किल हो जाता है, लेकिन सभी का वायदा है कि साथ रहेंगे, साथ चलेंगे। यही वायदा है ना, साथ रहेंगे साथ चलेंगे, कि अकेले रहेंगे अकेले जाएंगे, ये वायदा है, <laughs> है ना। साथ रहेंगे तब तो साथ चलेंगे। बाबा के साथ रहते हैं, है ना, बाबा के साथ रहना है। बाबा ऊंची स्थिति में है, बाबा के साथ रहेंगे तो हम भी ऊंची स्थिति में रहेंगे, और साथ रहेंगे तो साथ चलेंगे। अकेले रहेंगे तो जाएंगे बाबा के साथ कैसे?
तो साथ का अनुभव बढ़ाओ। जानते हो कि साथ है, मानते भी हो, लेकिन फर्क क्या पड़ता है? जानते भी हो, मानते भी हो, लेकिन समय पर उसी प्रमाण चलते नहीं हो। बाबा ने हमें बताया जानना, मानना और चलना। जानते हो बाबा साथ है, मानते भी हो, लेकिन फिर जब चलते हो तो बाबा को साथ लिए बिना चल पड़ते हो। माया का फोर्स ये जो कोर्स है उसको भुला देता है। कोर्स में समझ लिया मैं आत्मा हूँ संगम युग में, बाबा मेरे साथ है, लेकिन माया का फोर्स ऐसा कि भूल जाते हैं। लेकिन क्या माया बहुत बलवान है? बाबा बच्चों से पूछते हैं, माया बहुत बलवान है, वो बलवान है या आप बलवान हो? चलो माया बलवान है, लेकिन दूसरा प्रश्न ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो ज़्यादा बलवान या आप ज़्यादा बलवान? बाबा कहते हैं या कभी माया बलवान है कभी आप बलवान हो। अब देखो हम ज़्यादा बलवान कब होंगे? जब हम बाबा के साथ होंगे। और माया ज़्यादा बलवान कब होगी? जब हम माया के साथ होंगे। <laughs> ये समझना, जब मैं माया के साथ हूँ तो माया बलवान, और जब मैं बाबा के साथ हूँ तो मैं बलवान। तो इसीलिए मैं बलवान सदा रहूँ, इसकी विधि पर अटेंशन देना। आपकी कमज़ोरी ही माया है और कुछ नहीं। दुनिया में सुन सुनते हैं ना इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, जितने आप कमज़ोर उतनी माया बलवान, और जितनी मैं बाबा से दूर उतनी कमज़ोर, जितनी मैं बाबा के पास उतनी मैं सर्वशक्तिवान, तो फिर माया बलवान नहीं। तो बाबा कहते अपनी कमज़ोरी ही माया बनकर सामने आती है। जैसे शरीर की कमज़ोरी बीमारी बनकर सामने आती है ना, शरीर कमज़ोर है पता नहीं चलता, जब बीमारी आती है तो पता चलता है अच्छा इनके अंदर कमज़ोरी है। ऐसे ही माया के रूप में क्या आता है, अपनी कमज़ोरी सामने आती है। लगता है माया आई, लेकिन है क्या, वो अपनी कमज़ोरी है। अपनी आपकी कमज़ोरी माया बनकर सामने आती है। जैसे शरीर की कमज़ोरी बीमारी बनकर सामने आती है ना, ऐसे आत्मा की कमज़ोरी माया बन करके सामना करती है। तो ना कमज़ोर बनना है ना माया आनी है। अगर माया को बंद करना है बस अपनी कमज़ोरी को प्लग लगा दो। उसके लिए क्या करो, बाबा के साथ। लक्ष्य ही है माया जीत जगत जीत। कितने बार विजयी बने हो, कल भी बाबा ने कैसे स्मृति दिलाई कि कल्प कल्प की विजयी आत्माएं हैं हम, हर कल्प है ना विजयी बने हैं। तो बाबा कहते स्मृति से समर्थी लाओ, माया जीत बनना क्या बड़ी बात।
अनगिनत बार फिर भी घबरा जाते हो। क्यों? क्योंकि बाबा ने जो स्मृति की विधि सिखाई है उस विधि को कार्य में नहीं लगाते। बाबा ने कहा ना, विधि मैंने कई दी है, तुम्हें इतनी सारी युक्तियां दी हैं, लेकिन उनको कार्य में नहीं लगाते, इसीलिए बाबा का खजाना नहीं मिलता। शक्ति बाबा की गिफ्ट है, लेकिन कमजोरी क्यों आती है? क्योंकि शक्ति की विधि है स्मृति, स्मृति से समर्थी। अब बाबा कहते तुम कल्प कल्प की विजयी आत्मा हो, ये स्मृति भूल जाती है तो कमजोरी आती है। तो बाबा कहते कितनी बार विजयी बने हो? अनगिनत बार, फिर भी घबरा जाते हो। कोई नई बात होती है तो कहा जाता है नई बात थी ना, मुझे पता नहीं था, इसलिए घबरा गए। लेकिन एक तरफ कहते हो अनेक बार विजयी बने हो, फिर क्यों घबराते हो, है ना? चलो कोई नई बात आए तो घबराते हैं, जब अनेक बार विजयी बने हैं तो क्यों घबराते हो? बाप का प्यार ही ये है कि हर बच्चा श्रेष्ठ आत्मा बन राज्य अधिकारी बने, प्रजा अधिकारी तो नहीं बनना है ना। हाँ, बाप बाबा आए हैं राजा बच्चा बनाने, तो प्रजा अधिकारी बनने का लक्ष्य तो नहीं है ना। बाबा का प्यार है, बाबा हमें राजा बनाते हैं, तो हमारा प्यार का रिटर्न क्या है कि जो बाबा बनाते हैं वो हम बन जाएं। तो राज्य अधिकारी अर्थात हर कर्मेंद्रिय जीत। बाबा कहते हैं पहले तो स्वराज्य है ना, तो पहले तो हर कर्मेंद्रिय जीत। हर कर्मेंद्रिय जीत माना कान, आँख, नाक, मुख, त्वचा, इनके द्वारा आने वाले शब्दों का, दृश्यों का मन की स्थिति पर कोई हलचल ना हो। मैं आत्मा पवित्र स्वरूप, शांत स्वरूप, सुख स्वरूप हूँ। कोई शब्द, कोई दृश्य, कोई भी बात मेरे अंदर हलचल न पैदा करे। अगर अपनी कर्मेंद्रियों के ऊपर, मन बुद्धि संस्कार के ऊपर विजय नहीं है ना, मन बुद्धि संस्कार सूक्ष्म इंद्रियां हैं आत्मा की, अगर उन पर विजय नहीं, मन उत्तेजित हो जाता है, बुद्धि इधर उधर भागती है, बुद्धि पर कंट्रोल नहीं, संस्कार कोई इमर्ज करना चाहते, कुछ इमर्ज हो रहा है, तो फिर बाबा कहते हैं तो प्रजा पर क्या राज्य करेंगे? जिसका अपनी कर्मेंद्रियों पर राज्य नहीं, वो राजा कैसे बनेंगे? अगर ऐसे राजा बने जो अपने ऊपर विजय नहीं पा सकते तो सतयुग भी कलयुग बन जाएगा। हम्म, इसलिए ये चेक करो कि मन बुद्धि संस्कार कंट्रोल में है। मन आपको चलाता है या आप मन को चलाने वाले हो? आप मन को चलाने वाले हो माना आत्मा ज्ञान स्वरूप, शक्ति स्वरूप पन मन में संकल्प रचती है, या मन में जो संकल्प आते हैं वो स्थिति को बिगाड़ देते हैं।
जब ये कंप्लेन करते हो कि मेरा मन आज लगता नहीं है, मेरा मन आज भटक रहा है, तो ये मन जीत हुए, है ना। तो फिर तो मन के हिसाब से हम चल रहे हैं। आज मन उदास है, आज मन और आकर्षण की तरफ जा रहा है, तो ये विजय के संकल्प हैं। तो जो स्वयं पर विजय नहीं पा सकते वो विश्व पर कैसे विजय प्राप्त करेंगे? इसके लिए चेक करो, कर्मेंद्रिय जीत, मन जीत कहाँ तक बने। अगर फर्स्ट डिवीजन में आना है तो इस लक्षण से लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हो। आज बाबा विधि से सिद्धि सिखा रहे हैं। फर्स्ट डिवीजन में आना है, विश्व जीत बनना है, तो पहले कर्मेंद्रिय जीत तो बनना पड़ेगा। बाप दादा ने देखा कि बच्चे उमंग उत्साह में भी रहते हैं, ज्ञान की जीवन अच्छी भी लगती है, ज्ञान सुनना सुनाना इसमें भी अच्छे आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन चलते चलते अगर कमजोरी आती है तो उसका कारण क्या है? ऐसा नहीं है कि बच्चों, देखो वैसे भी बच्चों पर कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं, खुशी से चल रहे हैं, प्यार से चल रहे हैं ना। ज्ञान में क्यों चल रहे हैं? खुशी से चल रहे हैं, प्यार से चल रहे हैं। लेकिन फिर चलते चलते क्या हो जाता है? तो बाबा कहते हैं विशेष कारण ये है कि जो कहते हो, जो सुनते हो, उस एक एक गुण का, शक्ति का, ज्ञान के पॉइंट्स का अनुभव कम है। और अनुभव जिसको इंग्लिश में एक्सपीरियंस कहते हैं, वो तो एक्सपेरिमेंट करने से आता है ना। तो प्रयोग कम करते हैं तो अनुभव कम है। सुनने वाले बने हैं लेकिन प्रयोगी नहीं बने, है ना। तो ज्ञान की पॉइंट सुन रहे हैं, गुणों का भी ज्ञान है, शक्तियों का भी ज्ञान है, लेकिन उनको प्रयोग कर कर अनुभवी नहीं बने। मानो सारे दिन में स्वयं भी व दूसरे को भी कितनी बार कहते हो मैं आत्मा हूँ, आप आत्मा हो, शांत स्वरूप हूँ, सुख स्वरूप हो। कितनी बार स्वयं भी सोचते हो और दूसरों को भी कहते हो, है ना। याद भी दिलाते हो खुद को, दूसरे को भी याद दिलाते हो, लेकिन अपने शांत स्वरूप सुख स्वरूप में स्थित रहूं वो प्रयोग नहीं करते हो ना। शांत स्वरूप कहते हो, सुख स्वरूप कहते हो, लेकिन बात आई और वो अनुभूति बदल जाती है। सदा अनुभवी बनो, उसके लिए प्रयोगी नहीं बनते।
लेकिन चलते फिरते आत्मिक अनुभूति, ज्ञान स्वरूप, प्रेम स्वरूप, शांत स्वरूप की अनुभूति वो कम होती है। कैसे? चलते फिरते, है ना, संबंध संपर्क में आते, कार्य करते, सदा ज्ञान स्वरूप, शांत स्वरूप, प्रेम स्वरूप रहे, वो अनुभूति में कम रहते हैं। सुनना कहना ज़्यादा है और अनुभूति कम है, लेकिन सबसे बड़ी अथॉरिटी तो अनुभव की होती है, तो उस अनुभव में खो जाओ। सबसे बड़ी अथॉरिटी किसकी? अनुभव की। क्योंकि अगर अनुभव ही नहीं होगा ना तो किसी को कहेगा, लेकिन फिर जैसे खुद की अथॉरिटी नहीं है, अनुभव नहीं है, तो फिर वो व्यक्ति भी दस बातें सुनाएगा, ये कारण वो कारण, तो कहेंगे हाँ होता तो ऐसा ही है। क्यों? क्योंकि अपनी अनुभव की अथॉरिटी में पक्के नहीं है। जब कहते हो शांत स्वरूप, तो स्वरूप में स्वयं को, दूसरे को शांति की अनुभूति हो, है ना। शांत स्वरूप में स्थित हो जाओ, स्वयं को भी शांति का अनुभव हो, दूसरे को भी आपसे अनुभव हो। बाबा ने उस दिन कहा ना, फायरफ्लाई, फायरफ्लाई दूर से दिखाई देती है, क्यों? क्योंकि अंधेरे में चमकती है। ऐसे चारों ओर कौन सा वायुमंडल है? अशांति का। तो उसमें जैसे ही आत्मा ज्ञान के आधार से, स्मृति के आधार से स्वरूप में स्थित हो जाएगी ना, तो स्वयं को भी अनुभव होगा, अन्यों को भी होगा। एक एक गुण का वर्णन करते हो, शक्तियों का वर्णन करते हो, लेकिन शक्ति व गुण समय पर अनुभव में आए, है ना। और समय पर अनुभव में तब आएंगे जब उसके स्वरूप में सारे समय स्थित रहेंगे, अटेंशन देंगे उस स्वरूप में स्थित होने का। कई तो बोलते भी रहते हैं कि सहन शक्ति धारण करनी चाहिए, सहनशीलता अच्छी है, लेकिन अनुभूति नहीं है, है ना। सहनशीलता पर पूरा लेक्चर भी दे देंगे, लेकिन अनुभूति कि सहनशील होकर चले, किसी के व्यवहार, किसी की बात, कोई ऊपर नीचे की मान अपमान की, हानि लाभ की बातें आत्मा को उसके शांत पवित्र शक्तिशाली स्वरूप से नीचे ना ले आए, उसकी अनुभूति कम है। बाबा कहते हैं कि अनुभूति की कमी होने के कारण जितना चाहते हो उतना पा नहीं सकते, लेकिन अनुभूति तो तब होगी ना जब प्रयोग करेंगे। अगर सभी से पूछें कि जितना पुरुषार्थ होना चाहिए उतना है, तो थोड़े ही हाँ कहेंगे, है ना। सबको मालूम है कर सकते हैं। और तो जितना मिल रहा है उतना जीवन में व कर्म में अनुभव हो। बाबा इतना कुछ दे रहे हैं, लेकिन हमारे जीवन सर्व प्राप्ति स्वरूप दिखाई दे। सिर्फ सोचने में अनुभव नहीं हो, लेकिन चलन में, कर्म में शक्तियाँ, गुण स्वयं को भी अनुभव हो, दूसरों को भी अनुभव हो। कहते ही हो कि ज्ञान स्वरूप है तो स्वरूप दिखाई देना चाहिए ना, और स्वरूप सदा होता है। स्वरूप किसको कहेंगे? पर्सनालिटी है ना, जैसे किसी को कहते हैं ना इसकी तो पर्सनालिटी ही ऐसी है, तो ऐसा हमारा ज्ञान स्वरूप हो। ज्ञान हमारी पर्सनालिटी है और पर्सनालिटी के हिसाब से ही सोच बोल कर्म सदा चलता है। नॉलेजफुल हो हम। स्वरूप कभी कभी नहीं होता है, पर्सनालिटी तो कहते हैं ना एकदम पक्की चीज़ होती है। अज्ञान काल की जीवन में यदि किसी का क्रोधी स्वरूप होता है, आजकल कहते हैं इनको तो एंगर इशू है, इनकी पर्सनालिटी ही एंग्री एंगर वाली है, तो किसी का क्रोध स्वरूप होता है तो जब भी कोई बात होगी तो वो स्वरूप दिखाई देता है, छिपता नहीं है, क्योंकि स्वरूप है ना, उसने वो उसके व्यक्तित्व में रचा हुआ है तो वो दिखाई देता है। चाहे छोटी बात हो या बड़ी बात हो, लेकिन जिसका जो स्वरूप होता है वो दिखाई देता है। स्वयं को भी अनुभव होता है और दूसरे को भी अनुभव होता है। क्या कहते हैं, ये है ही क्रोधी, इनका संस्कार ही क्रोध का है। तो संस्कार दिखाई देता है ना। ऐसे ये ज्ञान स्वरूप, शांत स्वरूप, सुख स्वरूप अनुभव में आए है ना, ये ज्ञान स्वरूप, शांत स्वरूप, सुख स्वरूप अनुभव में आए। स्वयं को भी अनुभव हो, अन्यों को भी अनुभव हो। तो अनुभवी मूर्त ये है श्रेष्ठ पुरुषार्थ की निशानी। कल भी बाबा ने सतो प्रधान पुरुषार्थ, तमो प्रधान पुरुषार्थ बताया था। तो अनुभवी मूर्त बनना, इसको कहेंगे हाँ ये श्रेष्ठ पुरुषार्थ है। तो अनुभव को बढ़ाओ, जो कहा वो अनुभव किया। अगर अनुभव नहीं होता है तो उसका कारण ये है कि जो समय प्रति समय विधि मिलती है उस विधि के ऊपर अटेंशन कम है, है ना। प्रयोगी बनने के लिए भी विधि को अपनाना पड़ेगा। बाबा हमें श्रीमत देते, रोज मुरली में विधि बताते हैं, कई प्रकार की विधि, स्मृति की विधि, वृत्ति की विधि, दृष्टि की वृद्धि, समय की विधि, है ना, हर चीज़ की बाबा विधि बताते हैं। उस विधि पर अटेंशन देंगे तो फिर प्रयोग कर पाएंगे और स्वरूप बनेंगे।
तो बाबा कहते हैं जितना ज्ञान को, शक्तियों को, गुणों को रिवाइज करते रहेंगे तो रियलाइज सहज होगा। एक विधि आज बाबा फिर अंडरलाइन करते हैं, रिवाइज करेंगे तो रियलाइज होगा। बार बार रिवाइज करो, मैं कौन, मैं शांत स्वरूप आत्मा, मैं सुख स्वरूप आत्मा। मुरली में सुना फिर सारे दिन भूल गए तो रिवाइज नहीं हुआ। बाबा कहते हैं रिवाइज करो बार बार तो रियलाइज होगा। जब हम योग में भी बैठते हैं तो कमेंट्री क्या है, रिविजन है ना, रिवाइज करते करते रियलाइज करना। रिवाइज नहीं करते तो रियलाइजेशन भी कम है। सुना बहुत अच्छा, लेकिन चलते फिरते रिवाइज होना चाहिए। जैसे दुनिया वाले कहते हैं कि कर्म ही योग है, कर्म और योग अलग नहीं मानते हैं, कर्म ही योग मानते हैं। कर्म से योग लगाना, इसी को ही कर्म योग समझते हैं। दुनिया में क्या समझते हैं, कर्म कर रहे हैं, मेरा योग उस कर्म से ही लगा हो, उसको कर्म योग समझते हैं। लेकिन कर्म और योग दोनों का बैलेंस चाहिए। कर्म से योग नहीं लगाना, हथ काटे दिल याडे, हाथों से काम करना है और योग बाबा से लगाना है। कर्म में बिजी रहना योग नहीं है। कर्म करते योग का अनुभव होना चाहिए, वरना कर्म कॉन्शियसनेस में भी बहुत दुख है, क्योंकि कर्म से योग लगा होगा तो कर्म में सफलता मिलेगी तो खुशी होगी, नहीं मिलेगी तो दुख होगा। तो कर्म कॉन्शियस भी नहीं होना है, soul conscious, supreme soul conscious होके कर्म करना है। कर्म में बिजी हो जाते हैं तो कर्म ही श्रेष्ठ हो जाता है, योग किनारे हो जाता है। चलते चलते यही अलबेलापन आता है, यही अलबेलापन आता है कि चलते चलते यहाँ भी सेवा में बिजी हो जाते हैं। लेकिन सेवा का आधार भी बाबा की याद है। तो कर्म में योग का अनुभव होना, इसको कहा जाता है कर्म योगी। मूल बात है अनुभवी स्वरूप बनो, एक एक गुण के अनुभव में खो जाओ, रियलाइज करते हुए, रिवाइज करते हुए रियलाइज तक आओ, शक्ति स्वरूप बन जाओ। आपके स्वरूप से शक्तियाँ दिखाई दें। आपको कोई देखे ना तो ऐसा लगे हाँ सहन शक्ति ये होती है, समाने की शक्ति ऐसी दिखती है, परख शक्ति हो तो ऐसी।
अभी भी देखो, अगर कोई में कोई विशेष शक्ति होती है तो उसके लिए कहते तो है ना, ये बहुत सहनशील स्वरूप है, इसमें समाने की शक्ति बहुत दिखाई देती है। तो कोई में दिखाई देती है, कोई में नहीं, और कभी दिखाई देती है कभी नहीं, तो अटेंशन कम हुआ ना। अगर होती ही नहीं तो कभी भी नहीं दिखती, लेकिन कभी दिखती है कभी नहीं, और कोई में दिखती है कोई में नहीं, इसका मतलब जो कर रहा है सो पा रहा है। तो हर शक्ति, हर गुण, हर ज्ञान की पॉइंट आपके स्वरूप में अनुभव करें, और वो तब होगा जब पहले स्वयं को अनुभव होगा। अगर स्वयं अनुभवी होगा तो दूसरे को उससे स्वतः ही अनुभव होगा। और जब अनुभव करते हो तो कितनी खुशी होती है ना। एक सेकंड भी अगर किसी गुण व शक्ति का अनुभव होता है तो कितनी खुशी बढ़ जाती है, है ना। सच बात है, गुण स्वरूप शक्ति स्वरूप है ही सुख, सुखदायी स्वरूप। और जब सदा अनुभवी स्वरूप होंगे तो सदा चेहरे पर खुशी की झलक, खुश नसीब की झलक अनुभव होगी। तो अनुभव को बढ़ाओ, विधि तो स्पष्ट है ना। अच्छा, सभी खुशनसीब तो हो ही, लेकिन विशेष खुशी मनाने आए हो तो सबको खुशी मिली है। हाँ, बाबा कहते चलो खुशनसीब तो हो, लेकिन मधुबन पहुंचते हैं खुशी मनाने तो खुशी मिली, आज भी सब पहुंचे हैं तो खुशी मिली। सब आराम से मरे, आराम से रहे हुए हो, बाबा कहते। मन आराम में है तो तन को आराम मिल ही जाता है, सुना। हाँ, तन का आराम मन के आराम के आधार से। मधुबन में देखो बाबा के बेहद घर में इतने बच्चे, इतना परिवार, लेकिन मन आराम में है ना तो तन को आराम अनुभव होता है। और चाहे लौकिक परिवार में बहुत सुख सुविधाएं भी होंगी, मन आराम में नहीं तो तन भी आराम में नहीं। ये तो होना ही है, जितना स्थान बढ़ाएंगे उतना कम होना ही है। तन का आराम तो कम ही मिलेगा ना। जैसे जैसे परिवार बड़ा होता है तो फिर वृद्धि होती है, तो तन का आराम तो कम होना है। ये भावी है, उसको क्या करेंगे। और अच्छा है, रिहर्सल हो जाती है, जहाँ बिठाओ जैसे बिठाओ जैसे सुलाओ, इसकी रिहर्सल हो जाती है। बच्चों ने बाबा से वायदा किया है, क्या वायदा? जहाँ बिठाओ जैसे सुलाओ जैसे रहाओ जैसे जो खिलाओ, है ना, हम प्यार से रहेंगे। लेकिन बाबा कहते हैं अब गृहस्थ व्यवहार में रहते हैं तो जहाँ बिठाओ जैसे सुलाओ नहीं है ना, वहाँ तो अपने हिसाब से कंफर्ट ढूंढ लेते हैं। तो मधुबन आते हैं तो फिर इस प्रतिज्ञा की भी रिहर्सल हो जाती है।
तो पट में सोना अच्छा है, पट राजा बन गए ना, पट राजा, पट रानी, क्यों? पट पर सोने वाला राजा रानी बनते। शास्त्रों में तो पट रानी और पट राजा का बड़ा गायन है, आप तो बहुत सहज बन गए, पट पे सोए पट राजा बन गए। कोई तकलीफ है? तकलीफ है हाँ। बाबा के घर में, बाबा की गोद में सोए हैं, क्या तकलीफ है? बाप दादा और निमित्त आत्माएं सोचती तो यही हैं कि सब आराम से रहे हुए हैं, ले सब आराम से रहे हैं ना। बाबा भी चाहते तो अपने बच्चों को आराम से रखना है, निमित्त आत्माएं भी यही चाहती हैं। लेकिन अगर ज़्यादा संख्या में भी आराम लगता है तो खुशी की बात है। जहाँ भी रहे हुए हो वहाँ खुश हो, कोई तकलीफ नहीं है, कोई तकलीफ तो नहीं है ना। तो बाबा क्या कहते और बुलाएं <laughs> और भाई बहनों को बुला लें क्या, आराम ज़्यादा है तो। सिर्फ एक सूचना चली जाए कि जो आना चाहे वो आ जाए, तो जैसे भी फिर ना कतार लग जाती है बच्चों की। तो क्या करना पड़ेगा? अखंड तपस्या करनी पड़ेगी। फिर तो और सोने की जगह नहीं होगी, बैठ के तपस्या करनी है। खुशी की खुराक खाओ और अखंड योग करो, फिर तो सभी आ सकते हैं। करेंगे, थक नहीं जाएंगे, भूख नहीं लगेगी। हाँ <laughs> सात दिन नहीं खाएंगे, नहीं खाएंगे तो चलेगा ना, सात दिन खाना नहीं मिलेगा। बाबा जो कह रहे हैं ना, हाँ समझ जाओ, बाप दादा ऐसा हट कराना नहीं चाहते, सहज योगी हो ना, लेकिन बाबा कहते मेंटली प्रिपेयर रहो, ऐसा समय नहीं आएगा। लेकिन बाबा कहते इतनी ताकत बच्चों में होनी चाहिए हाँ जी का पाठ बजाने की। बाबा ने देखो पहले परीक्षा ली, सात दिन नहीं खाएंगे चलेगा ना, हाँ कहने वाला पास हो गया। फिर बाबा ने कहा, बाबा ऐसा हट नहीं कराते बच्चों से। ये परमात्म मिलन कम भाग्य नहीं है, ये परमात्म मिलन का श्रेष्ठ भाग्य कोटों में कोई आप आत्माओं को ही मिलता है, है ना। और अभी भी देखो अव्यक्त मिलन का पाठ शुरू हो गया, साकार में मिले वो तो बहुत भाग्यवान रहे। अच्छा मिल लिया ना, भक्ति में तो जड़ चित्र मिलता है और यहाँ चैतन्य में बाप बच्चों से मिलता भी है, रूरिहान भी करते हैं। भक्ति में तो जड़ चित्र के दर्शन के लिए कतारें लगती, यहाँ तो चैतन्य में परमधाम निवासी शिव बाबा, सूक्ष्मतन निवासी ब्रह्मा बाबा आकर बच्चों से मिलन मलाकर मुरली चलाते थे।
तो ये भाग्य कोई कम है, फिर भी आप सब लक्की हो। समय की गति बदलती जाती है, अभी फिर भी आराम से बैठकर सुन रहे हो, आगे चलकर वृद्धि होगी तो बदलेगा ना। फिर भी आप लकी हो क्योंकि टू लेट के टाइम पर नहीं आए हो, लेट के टाइम पर आए हो, तो सब खुश हो। अच्छा, चारों ओर के सर्वश्रेष्ठ भाग्य विधाता के भाग्यवान आत्माओं को सदा मन जीत जगत जीत के निश्चय और नशे में रहने वाले, सदा हर गुण शक्ति और ज्ञान के अनुभवी आत्माएं, सदा बाप को साथ रखने वाले कंबाइंड स्वरूप आत्माएं, सदा श्रेष्ठ भाग्य की लकीर को सहज श्रेष्ठ बनाने वाले ऐसे अति समीप और श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। ऐसे मीठे प्यारे बाबा को भी हम बच्चों का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। वरदान है वाणी और मनसा दोनों से एक साथ सेवा करने वाले सहज सफलता मूर्त भव। बाबा कहते वाचा के साथ साथ संकल्प शक्ति द्वारा सेवा करना, एक ही समय पर दोनों विधि, वाचा भी और संकल्प शक्ति भी, यही पावरफुल अंतिम सेवा है। जब मनसा सेवा और वाणी की सेवा दोनों का कंबाइंड रूप होगा तब सहज सफलता होगी, इससे दुगनी रिजल्ट निकलेगी। वाणी की सेवा करने वाले तो थोड़े होते हैं, बाकी देख रेख करने वाले दूसरे कार्यों में जो रहते हैं उन्हें मनसा सेवा करनी चाहिए, है ना। अब मानो वाणी की सेवा एक कर रहा है, दस बाकी कार्य संभाल रहे, लेकिन वो दस आत्माएं उस वाणी की सेवा करने वाले को भी बल भर सकते हैं अपनी मनसा सेवा से। इससे वायुमंडल योगयुक्त बनता है। हर एक समझे मुझे सेवा करनी है, है ना, और जो सेवा का चांस है वो करनी है। कुछ नहीं, मनसा सेवा तो सदा कर सकते हैं, तो वातावरण भी पावरफुल होगा और सेवा भी डबल हो जाएगी। स्लोगन है सदा एक रस स्थिति के आसन पर विराजमान रहो तो अचल अडोल रहेंगे, है ना। बाबा कहते ऊपर से हलचल ना हो, उसके लिए आसन ठीक होना चाहिए। एक रस स्थिति का आसन होगा तो फिर बाहर की हलचल अंदर की हलचल नहीं बनेगी। ओम शांति।